लॉकल नाविगेशन फेस जी हाँ, अब हम फाइन ब्रेकिंग वेस के एकदम करीब आती के हाँ आप कालियों के गड़गड़ाद के चुछे हैं कि हम लोगों ने तीसरे चरण को भी बहुत ही सफलता पुर्वत फासिल कर लिया है और अभी हम वर्टिकल डिसेंट फेस में आ चुके हैं जिसकी शुरुवात भी बहुत ही अच्छे दंग से हो चुकी है लॉट अप्लॉस इंडिकेश तिल नव परफॉर्मेंस भी नमिनल आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि लाइंडर क्या हाइट लागातार कम होता जा रहा है इस समय हम लाइंडिंग साइट के जस्ट ऊपर है और इस समय इसकी उचाई लगवग लगवग 600 मीटर के आस पास है इस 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 फेस के दोरान लगवग 150 मीटर के उचाई पे पहुचने के बाद लाइंडर अगें लगवग 20 से 22 से के लिए होरिंग करेगा we are above the landing side the horizontal as well as the vertical velocity is now being constantly reduced and the lINGER module has begun it's descent towards the landing side जी हाँ आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं यह जो पत ने धारित किया गया है लेंडर पूरी तरह से उसी को ही फालो कर रहा है इस समय हम लगभग 200 मीटर की हाइट से भी कम आ चुके हैं अब हमें देख सकते हैं कि हम लगभग लगभग 150 मीटर की उचाई पे हैं चंद्रमा के सताग्चे जी हाँ आप इस्कालियों के गड़गड़ा हट को से उसकते हैं जो कि सकेंड हायोरीट फेस के कम्प्लीट होने के बाद इन सारे रग्यानिकों के द्वारा की जा रहे हैं जी हाँ अगर अगर थिक से ध्यान से देखें तो आल्टीट उना कम होता जा रहा है अभी हम लोग लगभग लगभग एक सो पैतिस मीटर की उचाई पे हैं अभी आप यह देख सकते हैं के लाइंडर की उचाई लगभग सत्पैसेट मीटर के आसपास बची हुई हैं तो अभी आप समझें सियाल कर दो बचाई भी है अभी आप साउनली अपरीव अभी जाए कर दोच में सब्सक्राव लाइंड़ना, यृवड भी आपिंटर की वेकम की ए रहा है और हम अब्लाग भग लाग बचास मीटर शैखेंग और नावन की इस अप्राइड़ना की न से ही कम आचुके हैं। आफ लाइंडर माडूल पूरी तरह से सेफली और साफली चन्रमा के सता पे लाइंड हो चुका है। यह हम लोगों के लिए बहुत ही गर्व की वात है। हिंदी में एक कहावत है कि चंदा मामा दूर के लेकिन अब हमें कह सकते हैं कि चंदा मामा अपने घर के। पहती हुंदा, अबहुत है। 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 I request, I request our Honorable Prime Minister to address us and bless us. Thank you sir. मेरे प्यारे परिवार जनों, जब हम अपनी आँखों के सामरे ऐसा इतिहास बनते हुए देखते हैं, तो जीवन धन्यव हो जाता है